अलो स्टूडेंट्स वेल्कम तो दिस चैनल आम यूर मैच्स टिचर टोड़े हम क्लास टेंट्स स्टी बीस्टी एंसराटी बुक चैप्टर क्वाडिर्टिक एक्क्वेशन एक्सराइस 4.2 question 2 को यहां पर हम solve करेंगे इसका question 1 हम आप प्रिविएस वीडियो में उसे watch कर सकते हैं otherwise यहां पर मैं आई बिटन में आपको दे दूँगा उससे भी आप टैप करके watch कर सकते हैं so here question is solve the problem given in example 1 that is to solve यहां पर जो आपका example 1 है उसके दो parts हैं जिनने हमें इस वीडियो में solve करना है ठीक है आपको factorization method से solve करना है use करके जो की बहुत easy है मैंने question 1 में आप लोगों को बताया है कैसे question को solve करते हैं ठीक है तो यहाँ पर पहला question आपका मैंने note down कर लिया है इसे solve करते हैं ठीक है आपको देखें इसे हम quadratic equation की general form से पहले compare करेंगे ax square plus bx plus c equals to 0 से abc के हमें यहाँ पर क्यों value शही है हम sign के साथ में compare नहीं कर रहा है ठीक है तो here a equals to आपको देखे 1 है b equals to 45 है and c equals to आपका है 324 ठीक है first step जो मैंने आप लोगों बताया थी हम क्या करेंगे first and last step या a और c का multiply करेंगे a into c that is a into c यानि कि 1 into 324 यानि कि 1 into 324 ठीक है अभी हमारे पास यहाँ पर जो 324 है इसके हमें ऐसे factors चाहिए यानि कि जिनको हम add और subtract यहाँ पर plus है तो हमें add ही करना है addition करने पर 45 आना चाहिए और multiplication करने पर 324 आना चाहिए तो यह तो आसा bigger digit है इसके हम पहले factor find कर लेंगे ठीक है तो इसके पहले हम कहा निकाल लेते हैं factors निकाल लेते हैं 324 के factor तो यह सबसे पहले 2 के table में आ जाएगा 21 दू जा 2 2 6 जा 12 2 2 जा 4 अगैं यह 2 सके चाहिए भागा 28 जा 16 अच्छीँग वीढ लेते है लेते हैं थके चाहिए आप यह 3 से कैंसल हो जाएगा आपका 3, 2s are 6 and 2, 3, 7s are 21 अभी भी 3 से कैंसल हो जाएगा 3, 9s are 27, 3, 3s are 9 and 3 by 3 ठेक है यह इसके हमने factors find कर लिया है अभी जो condition है वो यह है कि आपका plus करते हैं तो हमारा आनाच चाहिए 45 राइट अगर हम multiply करते हैं तो आनाच यह 3, 24 यह condition अगर fulfill करना है तो इसके हम pairing ड़ा लेंगे ठेक है तो देखे कैसे करेंगे 2, 2s are 4 and 3, 3s are 9 9, 4s are 36 होता है आपका राइट तो यह यहाँ पर 36 and 3, 3s are 9 होता है तो 36 plus 9, 36 plus 9 that is 45 होता है हमारा ठीक है यानि कि 36 plus 9 equals to 45 होता है तो यह हमारी condition को fulfill कर रहा है तो यहाँ पर 36 plus 9 equals to 45 होता है and 36 into 9 that is 3, 24 तो यहाँ पर जो हमारा 45 given है इसके place पर हम क्या note down करेंगे 36 plus 9 तेक है तो इसे अभी हम solve कर लेते हैं देखिए x square minus 45 की place में हम लिखेंगे 36 plus 9 और यहाँ पर x है plus में 3, 24 equals to 0 now minus को enter कर देंगे with x तो यहाँ पर x square minus 36 x हो जाएगा बगास plus minus minus होता है और plus minus minus again 9x plus 3, 24 that is equals to 0 अभी यहाँ पर देखिए first यह दो टर्म से हमारा के वहल x common है तो x को common लेंगे तो यहाँ से हमारा बचेगा x minus 36 यहाँ पर देखिए हमारा minus के साथ में common आएगा जो भी आएगा यहाँ पर 3, 24 यहाँ पर हमने factor किये है 3, 24 के 36 into 9 होता है तो 9 इसके पास भी है यानि कि 9 इसके पास भी है बोट से हम क्या कर लेंगे 9 को common लेंगे तो यहाँ से देखिए यह था negative तो हो जाएगा positive यहाँ से बचेगा x only यह positive था तो negative हो जाएगा और यहाँ पर 36 into 9 है यानि कि 3, 24 36 into 9 x minus 36 is common अनेदर ब्रेकेट में आप बचेएगा x minus 9 equals to 0 36 equals to 0 that implies x equals to 36 second is x minus 9 equals to 0 that implies x equals to 9 यह आपके routes हैं जो हमें find करने थे first first part में ठीक हैंड hence routes of given equation are x equals to 9 and x equals to 36 ठीक हैं हमें यही first equation को solve करके find करना था ओके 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 नाव हम इसके second part को solve करेंगे x square minus 55 x plus 750 equals to 0 ठीक हैं इसको मैंने write down में यहाँ पे quadratic equation की general form को write down करके उससे compare कर दिया है a, b और c की value यहाँ पे हमने write down कर दिये है तो first step है हमें पहले a और c का multiply करना है तो 1 into 750 equals to 750 आगे अभी हमें 750 का क्या करना है factorization करने है ठीक है क्योंकि यह काफी बढ़ा number है हम directly तो पता नहीं लगा सकते कि कौन सा number आएगा हमारा ठीक है जिसको हम add करके 75 sorry 55 यहाँ पे find कर लेंगे so सबसे पहले हम क्या करते है 750 का factorization factors कर लेते हैं ठीक है ना यह 3 से cancel हो जाएगा आपका 3 वंजर 3, 3 तूसर 6, 3 तूसर 15 अभी यह आपका 5 से cancel हो जाएगा 5 तूसर 10 और 5 तूसर 25 अभी हमें जो condition है आपकी plus करने पर आपका आना चाहिए 55 and multiply करने पर आना चाहिए 750 तो इसके factors कर लेते हैं ठीक है 5 3 तूसर 15 तूसर 30 होता है यहाँ पे and 5 5 तूसर 25 होता है यानि कि 30 प्लस 25 जो की plus करने पर आपका 55 आ रहा है यानि कि 30 प्लस 25 दाट इस 55 and 30 एंटू 25 जो की आपका 750 होता है ठीक है तो अभी हम 55 के replacement पर 30 प्लस 25 को write down करेंगे तो x square माइनस 30 प्लस 25 एक्स प्लस 750 एक्वोल्स टू 0 तो solve कर दीजे x माइनस और x को अंदर इंटाल हम कर देंगे तो यह माइनस 30 एक्स हो जाएगा प्लस माइनस 25 एक्स हो जाएगा प्लस 750 एक्वोल्स टू 0 अभी देखे बोट से किवल x कॉम आने है तो x माइनस 30 यहाँ पर माइनस है तो माइनस के साथ में common आएगा अभी देखे 25 और यहाँ 750 750 का जो फैक्टर है 30 इंटू 25 होता है तो 25 इंटू 25 बहुत से क्या है हमार common है तो यहां से देखे क्या बचेगा x बचेगा क्योंकि negative था तो positive हो जाएगा positive था तो negative हो जाएगा यहाँ पर 750 का जो फैक्टर है वह 30 इंटू 25 है 25 तो में बाहर common ले लिया है तो यहां से बचेगा 30 equals to 0 अभी दिखेगे x-30 और x-30 आपका क्या है बोथ से common है x-30 को में common ले लिया another bracket में यहां से x-25 आपका बचेगा equals to 0 त्यक्या है अभी हम इसे equals to 0 के लिंगे वेर x-30 equals to 0 that implies x equals to 30 next x-25 equals to 0 that implies x equals to 25 ठीक है हमें यहां पे दो roots find करने थे इसके भी जो की हमें मिल गए है ठीक है hence roots of given equations are x equals to 30 and x equals to 25 यही आपके question के roots है second part के ठीक है I hope आपको exercise 4.2 question 2 के बोथ यह पाट बहुत अच्छे से समझ में आ गए होंगे if आपको कोई भी doubt है तिन आप comment box में comment करके मुझसे बोच सकते हैं और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है then please video को like करें मेरे चैनल को subscribe करें and bell icon को press करना ना भूलें ताकि आपको आने वाले notifications सबसे पहले मिल सकें thank you